Good morning students. Hi, this is your Tanvee Miss. Today we will discuss about your new topic warfare for wealth. Warfare for wealth आप इस टॉपिक के नाम से क्या समझे, क्या है ये warfare for wealth? Warfare for wealth मतलब पैसों के लिए लड़ा जाता था। ठीक है, अब इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे पैसे के लिए लड़ाई चल रही है, वेल्थ के लिए लड़ाई चल रही है, क्यों लड़ा जा रहा है, किसके बीच में लड़ाई हो रही है, हम इसे समझेंगे। ठीक है, ruling dynasties have the specific region to rule. क्या होता है, जैसे रूलिंग डायनेस्टीज होती हैं, जैसे कि आप ले लो गुर्जर प्रतिहार, चोलास, राष्ट्रकूटास, ठीक है, ये डायनेस्टीज मैंने आपको लोकेट करके बताई थी। ठीक है, अब क्या होता था, हर डायनेस्टी चाहती है कि उसका जो एम्पायर है वो बढ़े। कोई भी आदमी होगा वो यही चाहेगा उसकी उन्नति हो, है ना, उसकी तरक्की हो, यही चाहेगा। तो वैसे ही जो ये डायनेस्टीज थी, ठीक है, ये भी इनके जो रूलर्स थे वो ये चाहते थे कि उनका जो एम्पायर है वो बढ़े। तो उस सेंस में क्या होता है, ruling dynasties have the specific region to rule, but if they want to area of their rule, उन्हें अपने एरिया को बढ़ाना होता था, तो same time they try to control other areas, और वो दूसरों के एरिया पर कब्जा करने की कोशिश करते थे। उस चक्कर में लड़ाई होती थी। अब सवाल ये उठता है कि वो दूसरों के एरिया को क्यों चाहते थे, वो उनके एरिया को क्यों कब्जा करना चाहते थे? तो उसके बहुत सारे कारण हैं, जैसे कि टू इंक्रीज their power. अगर वो दूसरों के एरिया को कब्जा कर लें तो पावर बढ़ेगी। कैसे? मान लिया जाए अगर एक डायनेस्टी दूसरी डायनेस्टी को हरा दे, ठीक है, तो उसके जितने भी रिसोर्सेज, उसके जितना भी पैसा होगा, ठीक है, उसकी जो आर्मी होगी वो किसकी होगी, जो जीत गया होगा, तो उससे क्या होगा, उसकी जो पावर है वो बढ़ेगी। टू एक्वायर मोर वेल्थ, अगर दूसरा एम्पायर को वो हरा देते हैं तो उधर का जितना भी वेल्थ होगा वो सारा किसका हो जाएगा, जो डायनेस्टी जीती होगी, तो उसका जितना भी पैसा होगा वो सारा उसका हो जाएगा। ठीक है, फिर है टू कैप्चर द रिसोर्सेज. जो रिसोर्सेज होते हैं, जैसे अब रूलर के किंगडम में कोई सोने की खदान है तो वहाँ का जितना भी जो सोना के वो जो खदान होगी वो किसकी हो जाएगी, उसकी हो जाएगी जो जीता होगा। तो उस हिसाब से जो उसका उस उधर के जितने भी रिसोर्सेज होंगे, पावर, उसके पास पावर आ जाएगी, वहाँ के जो वेल्थ है वो उसकी हो जाएगी। अब हमारे पास यहाँ कुछ एग्जाम्पल्स हैं।
जिसको हम समझेंगे और ये जानेंगे कि कैसे पैसे को बढ़ाने के चक्कर में लड़ाई लड़ी जाती थी, जिसमें हम पहली कहानी पढ़ने वाले हैं tripartite struggle for Kannauj. Second है अटैक ऑफ मोहम्मद गजनी और थर्ड है पृथ्वीराज थर्ड वर्सेस मोहम्मद गौरी।
तो अब हमारा पहला टॉपिक है त्रिपार्टाइट स्ट्रगल फॉर कन्नौज। तो हम सबसे पहले देख लेते हैं कन्नौज कहाँ पर है। तो कन्नौज यहाँ पे उत्तर प्रदेश में है, ये उत्तर प्रदेश में एक सिटी है, ठीक है। ये गंगा रिवर के पास का एक इलाका है, ठीक है। तो बच्चों जो कन्नौज है वो एक मैटर ऑफ स्ट्रगल सिटी रही है। क्यों रही है, ऐसा क्या है कन्नौज में, तो अब हम इसको समझेंगे, ठीक है।
कन्नौज का जो एरिया था वो फर्टाइल प्लेन एरिया था। यहाँ की ज़मीन बहुत फर्टाइल है, बहुत अच्छी है। तो यहाँ पानी यानी वाटर था, रिसोर्सेज थे, खेती बहुत अच्छी थी, तो उस सेंस में बहुत अच्छी ज़मीन थी, तो हर राजा की नज़र उसी पर थी। अब क्या था, कन्नौज जो था वो ट्राइजंक्शन में आता था। कैसे आता था? जो वांगा, जो बंगाल वाले रूलर्स थे, जिनका पालाश का रूल, जो पालाश के रूल में था, ये यहाँ पे क्या बंगाल स्टेट आती है, ठीक है, यहाँ पे पालाश का रूल था, ठीक है। और दूसरी यहाँ पे डायनेस्टी थी राष्ट्रकूट। राष्ट्रकूट आपको पता है, ठीक है, ये डायनेस्टी जो कर्नाटका, महाराष्ट्र जहाँ पे है वहाँ पे थी पहले ये डायनेस्टी। फिर तीसरी आ गई यहाँ पे थर्ड, वो कौन सी है, वो है गुर्जर प्रतिहार, ठीक है। गुर्जर प्रतिहार जो है ये थर्ड डायनेस्टी है। तो इन तीनों डायनेस्टी के बीच में कन्नौज को लेकर क्या होता था, हमेशा लड़ाई लगी रहती थी, ठीक है। इन तीनों का ओवरलैप कहाँ होता था, कन्नौज के ऊपर, ठीक है। तो हमेशा कन्नौज को लेकर इन तीनों के बीच में स्ट्रगल चलती रहती थी। कन्नौज पर कब्जा करना क्यों चाहते थे ये लोग, ऐसा क्या था वहां पर, ठीक है। कन्नौज में बहुत ज़्यादा खेती होती थी, फर्टाइल एरिया है, उस पर्सपेक्टिव से क्या है, कन्नौज में बहुत ज़्यादा प्रॉस्पेरिटी है। अब यहाँ पैसा है तो लड़ाई हो रही है, जहाँ वेल्थ होगी वहाँ पर तो लड़ाई होगी, होगी कि नहीं होगी, जहाँ पैसा होगा वहाँ लड़ाई होती है। तो यहाँ पैसा है तो इसलिए ये तीनों आपस में लड़ते हैं ताकि वो कन्नौज पर कब्जा कर सके। तो ये तीनों कौन थे, राष्ट्रकूटास, पालाश और गुर्जरा प्रतिहार्स। तो ये तीन डायनेस्टीज थी। अगर आपको कोई पूछे कि कौन सी ट्रिपार्टाइट स्ट्रगल किन तीन डायनेस्टीज के बीच में हुई, तो किन तीन डायनेस्टीज के बीच में हुई थी? पालाश, राष्ट्रकूटास और गुर्जरा प्रतिहार्स। ठीक है, ये तीन डायनेस्टीज थी जिन तीनों के बीच में किसको, कन्नौज को लेकर लड़ाई होती थी। क्यों? क्योंकि यहाँ का जो एरिया था वो काफी फर्टाइल था। और हिस्टोरियन ने हिस्टोरियन ने इस स्ट्रगल को क्या बोला? ट्रिपार्टाइट स्ट्रगल। ट्रिपार्टाइट स्ट्रगल क्यों बोला? क्योंकि इसमें तीन लोग यानी कि थ्री पार्टीज थी, थ्री पार्टीज के बीच में स्ट्रगल चलती रहती थी। ठीक है, ताकि वो इस पर कब्जा कर लें, किस पर? कन्नौज पर। ठीक है, तो उनका बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या था इसमें? वेल्थ, पैसा। ठीक है, तो आज हम यहाँ तक करते हैं। अब हम नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट लेक्चर में समझेंगे, जिसमें हम पढ़ेंगे attacks of Ghazni and Ghori. Thank you and have a nice day.